हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। फाइनली UP Scholarship 2023-24 के छात्रों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। अगर आप UP Scholarship के छात्र हैं तो डीडब्ल्यूओ खुशखबरी यहाँ पर देखेंगे, नोटिस जारी हो चुकी है। इस दिन आएगा आप सभी का जो पैसा है। लास्ट मौका आप सभी को दिया गया। फॉर्म कब तक भरना है, आपको डेट बढ़ाई गई है या नहीं बढ़ाई गई है, इसके ऊपर बात करेंगे। वेबसाइट जो not open हो रही है, इसके लिए जो नया नोटिस आया है उसमें क्या बताया गया है। जो भी कानपुर यूनिवर्सिटी या किसी भी यूनिवर्सिटी से आप पढ़ाई करते हैं, आपने B A B S C B com में हैं और आप अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म भरे हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि कानपुर यूनिवर्सिटी और Lucknow university, UP free tablet और UP Scholarship की जो भी अपडेट होती हैं आपको इस चैनल पर देखने को मिल जाती हैं। तो अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं जो नई नोटिस आई है उसको अकॉर्डिंग आपको बताते हैं। देखिए स्टूडेंट, ये नोटिस है, आप लोग यहाँ पर अच्छे से देख सकते हैं। लखनऊ दिनांक 18 दिसंबर 2023 को इस नोटिस को जारी किया गया समाज कल्याण विभाग की तरफ से। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं जो डेट वगैरह है आप लोग अच्छे से देख सकते हैं। हालांकि ये नोटिस आई थी और मैं सारा जानकारी लेकर अब आपके सामने वीडियो लेकर आ चुका हूँ। यहाँ पर आप सभी लोग देखेंगे क्या बताया गया है कि इसमें पूरा आपको अच्छे से पढ़ लेना है कि देखेंगे कि वर्ष शैक्षिक सत्र 2023-24 में दसमोत्तर यानी कि ग्यारह बारह B A B S C B com यहाँ पर सभी आ जाएंगे। कक्षाओं में जो भी देख सकते हैं मूल निवासी, सामान्य वर्ग, अन्य पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक वर्ग के छात्रों हेतु छात्रवृत्ति जो भी है यहाँ पर उनके संशोधित समय सारणी जारी की गई है। संशोधित समय सारणी के संबंध में इस नोटिस को पब्लिश किया गया। अब यहाँ पर बात ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर जो मेन पॉइंट है वो मैं आपको बताता हूँ। इसको अभी यहाँ से नीचे आएंगे। अब अभी तक जो UP Scholarship फॉर्म भरने की लास्ट डेट थी वो 31 दिसंबर थी। कि यहाँ पर जो चार कॉलम है इस पे आपको ध्यान देना है। बात करेंगे पैसा कब तक आएगा उसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले आपको एक एक करके मैं बताता हूँ। जैसे कि यहाँ पर ये वाला तो मैंने आपको बता दिया, इसमें कुछ खास नहीं था। अब यहाँ पर देखेंगे क्या बताया गया है कि यहाँ पर देखेंगे छात्र छात्रों द्वारा ऑनलाइन आवेदन किया जाना है। देख सकते हैं कि छात्रों द्वारा ऑनलाइन आवेदन किया जाना कब तक किया जाना, जो अब अब आपकी डेट है वो 10 जनवरी तक बढ़ा दी गई है, यानी कि 10 जनवरी 2024 तक बढ़ा दी गई है, क्योंकि UP Scholarship की जो साइट है वो बहुत ज़्यादा वर्क नहीं कर रही है, बच्चे फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं। तो समाज कल्याण विभाग की तरफ से खुशखबरी आई है कि जो उनको भी पता है कि जो फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं उनको भी प्रॉब्लम हो रही है, तो इसलिए UP Scholarship की जो डेट है वो 10 जनवरी तक कर दी गई है। साथ यहाँ पर देखेंगे कि नवीनीकरण ना करने वाले छात्रों के जो भी चिन्हीकरण में भौतिक सत्यापन वो यहाँ पर 20 जनवरी 2024 से 10 फरवरी 2024 तक यहाँ पर किया जाएगा। अब यहाँ पर बात आती है कि आपका जो पैसा है वो कब तक आएगा, तो देखिए पैसे में कोई भी यहाँ पर शायद बदलाव नहीं हुआ है। पैसा जो आपका आना था धनराशि का, देख सकते हैं जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से डा, लाख डाटा के आधार पर सही जो डाटा वाले छात्रों को जो भी माध्यम छात्र छात्राओं के आधार सीडेड बैंक खातों में सीधे पैसा भेजा जाएगा। वो कब भेजा जाएगा? पंद्रह मार्च को, यानी कि पैसा तो पंद्रह मार्च का ही, पंद्रह मार्च को ही सभी छात्रों का आएगा। तो ये सारी अपडेट तो जो नई समय सारणी आई है उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको बता दिया है कि अब आपकी जो UP Scholarship की लास्ट डेट है वो यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि दस जनवरी तक आप फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे सारा कुछ बता दिया, छात्रों द्वारा ऑनलाइन आवेदन 10 जनवरी 2024 तक यहाँ पर किया जाना है। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना है। आप लोग जो बोल रहे हैं कि साइट नहीं चल रही है, कई सारी प्रॉब्लम आ रही हैं, टेलीग्राम पे आप सभी लोग मैसेज करते हैं, तो उन सारी प्रॉब्लम का जो समस्या का हल है वेबसाइट का सही से वर्क ना करना, इसकी वजह से आ रही हैं। तो आप चेकआउट करते रहिए। अगर सभी छात्र फॉर्म को नहीं भर पाएंगे तो डेट इसी तरह बढ़ती रहेगी। मैं आपको चैनल को सब्सक्राइब किए होंगे आप, तो मैं आपको लगातार अपडेट देता रहूँगा। तो आज की इस वीडियो में बस यहीं पर एंड करते हैं।